karan johar का शो coffee with karan अपने आप में खास इसलिए हो जाता है क्योंकि हर टॉप सेलिब्रिटी, हर बड़ा एक्टर एक्ट्रेस आकर के यहाँ पर अपने वो राज खोलता है जिनके बारे में वो किसी और प्लेटफॉर्म पर बात करते हुए नहीं दिखता है। अब karan johar के शो में पहुंची deepika padukone और ranveer singh. यहाँ पर दीपिका और रणवीर के बीच कुछ ऐसी बातें हुई हैं जो social media पर काफ़ी ट्रेंड कर रही हैं। सबसे खास है दीपिका की अपनी डेटिंग स्टेटस को लेकर के बातें कहना। जी हाँ, दीपिका की एक वीडियो वायरल हो रही है coffee with karan से और उसके साथ एक पुरानी वीडियो वायरल हो रही है। दरअसल वो उनके उस वक्त के ब्रेकअप की है जब रणबीर कपूर से ब्रेकअप होने के बाद वो वक्त बिता रही थी और उस वक्त उन्होंने कहा था कि वो खुद को वक्त देना चाहती थी, किसी रिलेशनशिप में नहीं जाना चाहती थी। लेकिन अब karan johar के शो में पहुंची है deepika padukone और वो ये कह रही हैं कि जब वो ranveer singh को डेट कर रही थी उस वक्त वो कुछ और लोगों को भी डेट कर रही थी। ये कहते हुए दीपिका अपने कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप स्टेटस के बारे में एक्सप्लेन करते हुए भी दिखाई देती है और वहीं ranveer singh भी बातों बातों में उन्हें ये याद दिलाते हैं कि अभी तो तुम कह रही थी कि तुम और भी लोगों को उस वक्त डेट कर रही थी। खैर, ये अजीबो गरीब केमिस्ट्री सितारे ही जाने, लेकिन इस सब के बाद social media पर ट्रेंड कर रहा है karan johar के लिए कलेशी चाची ऑफ the year. जी हाँ, karan johar को कहा जा रहा है कि ये अच्छे खासे रिलेशनशिप में भी आग लगा सकते हैं। लेकिन खैर, karan johar इन सब टैक्स के लिए इम्यून हो चुके हैं और शायद उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। फिलहाल coffee with karan का ये एपिसोड इस वक्त social media पर काफ़ी ट्रेंड कर रहा है और साथ ही deepika padukone और ranveer singh के बीच हुए इस छोटे से झगड़े की क्लिप जो वायरल हो रही है, ये भी social media पर लगातार चर्चा का विषय बनी हुई है।